नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है civil dimension चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है six layer bitumen waterproofing step by step. इस वीडियो में हम देखेंगे terrace पर bitumen waterproofing कैसे की जाती है और साथ ही आपको बताएंगे bitumen waterproofing के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं bitumen क्या है और इसे waterproofing के लिए क्यों यूज़ किया जाता है। Answer is bitumen highly viscous और सेमी सॉलिड पेट्रोलियम प्रोडक्ट है जिसे क्रूड ऑयल डिस्टिलेशन प्रोसेस के थ्रू बनाया जाता है। Bitumen ब्लैक कलर का होता है और सेमी सॉलिड स्टेट्स में आता है। गर्म करने पर यह लिक्विड में बदल जाता है। ये वही bitumen है जिसका इस्तेमाल bitumen रोड्स या एस्फेल्ट रोड्स को बनाने में यूज़ किया जाता है। Bitumen को waterproofing के लिए यूज़ करने के दो महत्वपूर्ण कारण हैं। पहला, यह एक नेचुरल हाईली विस्कस मटेरियल है जो आसानी से हर जगह मिल जाता है। दूसरा, ये वाटर रेपेलेंट होता है। ये थी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। चलिए अब bitumen waterproofing कैसे की जाती है देखते हैं। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, bitumen या तारकोल हमारे पास सॉलिड स्टेट में आया है। सबसे पहले इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर इसे एक बड़े से बर्तन में तेज आग के ऊपर गर्म किया जाएगा। जैसे जैसे तारकोल या bitumen गर्म होगा, यह अपने आप लिक्विड में बदल जाएगा। इसे किसी तरह का डाइल्यूशन नहीं किया गया है। डाइल्यूशन मतलब कुछ लिक्विड पदार्थ जैसे डीजल या पेट्रोल नहीं मिलाया गया है। जब तक bitumen गर्म होकर लिक्विड में बदलेगा तब तक terrace पर सफाई का काम स्टार्ट कर दिया जाएगा। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, तार ब्रश की मदद से छत को अच्छे से साफ कर दिया जाएगा। हम जिस छत पर waterproofing करने जा रहे हैं उस पर कंक्रीट डाला गया है। यह waterproofing नई construction पर किया जा रहा है। अगर आप पुरानी छत पर waterproofing करना चाहते हैं तो आपको उस छत पर पहले से लगी टाइल्स या मार्बल को निकालना होगा और कंक्रीट स्लैब पर ही वाटरप्रूफ करना होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, सफाई के साथ साथ स्लैब पर bitumen प्राइमर का काम स्टार्ट कर दिया गया है। प्राइमर एक बेस कोट होता है जिसे bitumen में डीजल डालकर बनाया जाता है। डीजल डालने से bitumen पतला हो जाता है जिसे पेंट ब्रश की मदद से छत पर अप्लाई कर दिया जाता है। ध्यान रहे कि छत के साथ साथ दीवारों को भी कम से कम डेढ़ फीट तक वाटरप्रूफ जरूर करें। अब प्राइमर का काम खत्म हो गया है। नेक्स्ट स्टेप में हम bitumen sheet को स्लैब में बिछाकर स्लैब के साइज के हिसाब से पहले ही कट करके रख लेंगे। Bitumen sheet को हम bitumen मेम्ब्रेन भी कहते हैं। यह membrane one M M, one point five M M, two M M, three M M thick size में आती है। यह फ्लेक्सिबल होती है। इसका वन मीटर चौड़ा और दस मीटर लंबा रोल आपको मार्केट में मिल जाता है।
हमने 1.5 पॉइंट mm थिक bitumen sheet का प्रयोग इस स्लैब पर waterproofing के लिए किया है। इससे अधिक थिक bitumen sheet का प्रयोग उस जगह किया जाता है जिस जगह गैस टॉर्च का यूज़ कर bitumen sheet को चिपकाया जाता है। हम hotbitumen से इस bitumen sheet को चिपकाने वाले हैं। नेक्स्ट स्टेप में स्लैब में जो भी construction जॉइंट हैं उन्हें अच्छे से सील कर दिया जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हैं। hotbitumen को जॉइंट पर अप्लाई किया जा रहा है और तार फेल्ट को उस पर चिपकाया जा रहा है। तार फेल्ट भी एक bitumen फाइबर शीट होती है जिसकी थिकनेस 2 mm की होती है। तार फेल्ट को construction जॉइंट्स और वर्टिकल वॉल पर एप्लीकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट स्टेप में छत का काम स्टार्ट होगा। अब bitumen sheets को छत पर ले किया जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, hotbitumen को छत पर फ्लोटर की मदद से अप्लाई किया जा रहा है और साथ ही साथ मेम्ब्रेन को चिपकाया जा रहा है। ध्यान रखें, सेफ्टी का विशेष ध्यान दें, शूज़ और ग्लव्स जरूर पहनें, हो सके तो फेस मास्क भी जरूर लगाएं और फर्स्ट एड हमेशा तैयार रखें। hotbitumen वर्कर्स को पूरी तरह जला सकता है। अब हमारे छत पर bitumen sheet को अच्छे से पेस्ट कर दिया गया है। अब वर्टिकल वॉल पर भी सिमिलरली bitumen अप्लाई कर तार फेल्ट को पेस्ट किया जाएगा। ध्यान रखें, वर्टिकल वॉल्स में एक इंच डीप कटिंग कर डेप्थ में waterproofing करना ना भूलें। यह टेक्निक रेनी वाटर को वॉल में पेनिट्रेशन से रोकती है। नेक्स्ट लेयर में हम जीरो फाइबर ग्लास को bitumen sheet पर ले करेंगे। फाइबर ग्लास एक तरह से hotbitumen फाइबर ग्लास को स्ट्रेंथ देता है। जैसे कि आप जानते हो, कंक्रीट में एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होता है। जितना बड़ा स्पैन उतना ज़्यादा expansion and contraction. Fibre glass concrete की एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन को तो नहीं रोक सकता, पर bitumen sheet मेम्ब्रेन को क्रैक होने से जरूर रोक सकता है। एप्लीकेशन प्रोसेस सेम है, hotbitumen डालते जाओ, फाइबर शीट चिपकाते जाओ। यह फाइबर शीट bitumen में ही मर्ज हो जाती है, जिससे bitumen ऊपर और नीचे दोनों तरफ अप्लाई हो जाता है। इस तरह six layer bitumen waterproofing को ख़त्म कर दिया जाता है। टेस्टिंग के लिए छत को एक हफ्ते के लिए पानी से भर दिया जाता है और बाद में एक टॉप लेयर प्रोटेक्शन प्लास्टर की डाली जाती है। जैसे आपने देखा, फर्स्ट लेयर में प्राइमर किया गया, सेकंड लेयर में hotbitumen अप्लाई किया गया, थर्ड लेयर में bitumen sheet मेम्ब्रेन ले की गई, फोर्थ लेयर में hotbitumen डाला गया, फिफ्थ लेयर में फाइबर ग्लास शीट को चिपकाया गया और सिक्स्थ लेयर में प्रोटेक्शन प्लास्टर किया गया। अब बताते हैं इसके कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। लास्ट में बताएंगे पर स्क्वायर फुट कितना खर्चा आएगा।
सबसे पहले advantage, bitumen products are flexible when cold and hot, high pressure resistance, easy application, offer good waterproofing properties. अब डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं। अब डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं। bitumen waterproofing एक्सपेंसिव होती है और ये पॉल्यूशन भी करती है जब इसको हीट किया जाता है। Next is rate. Per square feet terrace waterproofing पर खर्चा लगभग 110 से 120 रुपये फुट आता है। 100 फुट का एस्टिमेट निकालना हो तो 11,000 से 12,000 का खर्चा आ जाएगा। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching civil dimensions.